आज हम सीखेंगे ABCD लिखना, कैपिटल एंड स्मॉल में। कैपिटल में ये लिखने के लिए आपने क्या करना है, जिस तरीके से टेंट होता है, इस तरीके से टेंट होता है ना डेटा हुआ, उसके में क्या एक आड़ी डंडी या फिर क्या दो लकड़ी को जिस तरीके से टेढ़ा करके होल्ड रखते हैं ना, इस तरीके से आपको कर लेना और बीच में जो भी इनको ज्वाइंट कर देना है। स्मॉल के लिए आपको क्या करना है, एक गोला बनाना है और एक साइड से इसे जोड़ देना है, जैसे सूतली बम होता है ना, इस तरीके से आपको जोड़ देना है। ओके, ये हो गया ए। बी के लिए आपको एक ठाड़ी डंडी करनी है या फिर एक डंडा खड़ा करना है, उस पर क्या दो बैलून टाइप के जोड़ लगाने हैं एक साथ, ठीक है। ये हो गया बी। स्मॉल बी के लिए क्या करना है, आपको एक डंडा करना है और एक नीचे एक सिंगल बैलून जोड़ना है। कैपिटल के लिए क्या है, दो बैलून जोड़ने हैं, टू बैलून्स। स्मॉल के लिए क्या करना, वन बैलून जोड़ना है। ओके, सी कैपिटल हो गया और ये स्मॉल, इन दोनों में सिर्फ साइज़ में अंतर होता है, बाकी का इनके डिज़ाइन में या शेप में कोई डिफरेंस नहीं होता। ये सी हो गया, हाफ सर्किल होता है एक तरह का, है ना, हाफ सर्किल। अभी अपन बनाते हैं डी। एक डंडा लिया और उस पर क्या एक बैलून जो है वो ऐसा लपेट दिया कि डंडा जो बीचों बीच में, इस तरीके से डी। स्मॉल डी के लिए क्या करना है, एक डंडा लिया सीधा और उल्टी साइड में एक बैलून लगा देना है, ठीक है, उल्टी साइड में बैलून, ये बन गया डी। अभी क्या करना है, ई लेना है। ई में क्या है, एक खड़ी डंडी, उसमें तीन आड़ी डंडी लगा देनी है, ठीक है। ये बन गया small E, capital E. Small E के लिए क्या करना है कि एक सर्किल बनाना है या फिर छोटा सा गोला, छोटा वाला गोला, और इसे नीचे लेके जाने और ऐसे करके कर देना है, ठीक है। या फिर ऐसे करो, एक तरह का बता देते हैं दोबारा से, जैसे कि आपको सी बनाना है, सी, और सी को जो है यहाँ से जोड़ देना है, ठीक है। ये बन गया आपका ई। ओके, अभी अपन करते हैं एफ। एफ के लिए क्या करना है, जैसे आपने ई में क्या तीन डंडी जोड़ी है, एफ में सिर्फ दो ही डंडी जोड़नी है, ठीक है। एफ में एक खड़ी डंडी और साइड में दो डंडी जोड़नी है। स्मॉल एफ के लिए क्या करना है, एक तिरछा से डंडी लेनी है और उसमें एक जो है दोनों तरफ से भेदते हुए एक डंडी जोड़ देनी है। एफ हो गया। अभी अपन जी बनाते हैं। जी के लिए आपने क्या किया है, एक सी बनाया, सी को थोड़ा सा आगे बढ़ा के ये इधर और इधर ये जी बना दिया, ठीक है। या फिर आप डायरेक्टली भी ऐसे करके बना सकते हो, ऐसे जी बना दिया। ओके, स्मॉल जी के लिए क्या करना है, आपको एक गोला कर देना है, इस गोले को लंबा और यहाँ से घुंडी मार के इधर करके लेके जाना है, ठीक है। जी हो गया। अभी अपन बनाते हैं एच। एच के लिए अपने को क्या करना है, दो डंडी लेनी है ऐसे, दो डंडी लेके इन दोनों डंडियों को मिला देना है, ये एच बन गया, ठीक है। स्मॉल एच के लिए आपको क्या करना है कि एक डंडी लेनी है सीधे और इसे बीच में से एक और डंडी लेनी है ऐसे छोटी और नीचे की साइड में जोड़ के बना देना है, ये बन गया स्मॉल एच। अभी अपन को आई बनाना है तो आई के लिए अपने को क्या करना है, आई लेना है, ऊपर डंडी और नीचे डंडी जोड़ देनी है, कैपिटल I बन गया। स्मॉल आई के लिए अपने को क्या करना है, एक डंडी लेनी है, ऊपर बिंदी लगा देनी है, ठीक है, स्मॉल आई बन गया। अभी अपन बनाते हैं जे। जे के लिए आपको डंडी लेनी है और नीचे से थोड़ी सी मोड़ देनी है वो डंडी, और ऊपर जो आड़ी डंडी लगानी है, ठीक है। छोटे के लिए आपको क्या करना है कि छोटे के लिए जो है सेम बनाना है, डंडी नीचे से मोड़ देनी है और ऊपर के बिंदी लगानी है, थोड़ा छोटे बनाना है स्ट्रक्चर जो है, और आड़ी डंडी नहीं लगानी, ठीक है। अभी बनाते हैं के। के के लिए आपको क्या करना है, एक खड़ी डंडी लेनी है, खड़ी डंडी, उसके बाद जो है दो तिरछी डंडी इस पर जोड़ देनी है इस तरीके से, ये बन गया के। स्मॉल के के लिए क्या करना है आपको, सेम इस तरीके से डंडी लेनी है थोड़ी छोटे साइज़ में, और ये ऊपर वाली डंडी जो है वो छोटी रहेगी, ठीक है। तो उसी के साइड में जो है वो ये बन जाएगी, ये बन गया के, ठीक है। अभी बनाते हैं अपन एल। एल में क्या करना है आपको, एक खड़ी डंडी लेनी बनानी है, उसके बाद एक नीचे जो है आड़ी डंडी बनानी है, ठीक है। स्मॉल एल के लिए क्या करना है आपको, सिर्फ एक डंडी खींच देनी है ऐसे, स्मॉल एल बन गया। एम के लिए आपको क्या करना है, एक खड़ी डंडी लेनी है, एक राइट की साइड में तिरछी डंडी बनानी है, एक लेफ्ट की साइड में तिरछी डंडी बनानी है और फिर दोबारा से खड़ी डंडी बनानी है, ये एम बन गया। स्मॉल एम के लिए आपको ऐसे करके एक थोड़ी तिरछी डंडी लेनी है, उसे यूँ करते हुए एक डंडी घुमा के लगा देनी है और एक इसमें यूँ करके वो घुमा के डंडी लगा देनी है, ये बन गया एम, ओके। अभी आपको एन लेना है तो एन के लिए आपको एक खड़ी डंडी, एक जो राइट की साइड में जो डंडी लेनी तिरछी वो बिल्कुल नीचे तक जानी चाहिए, इसकी खड़ी डंडी के बराबर, और एक ये जो लेनी है इसके ऊपर एक और खड़ी डंडी, एन बन गया। एम एन जो है स्मॉल वो एन की तरह ही है, एम की तरह, लेकिन क्या है एक उसमें कम लगानी है डंडी, ठीक है। एम में दो लगाई थी, एक और एक्स्ट्रा लगाई थी ना अपन ने ऐसे एक्स्ट्रा, वो इसमें नहीं लगानी है, तो एक कम लगानी, वो एन बन गया। अभी अपन को ओ बनाना है, ओ के लिए क्या करना है, एक सर्किल करना है बस, ये ओ बन गया। छोटे ओ के लिए एक छोटा सर्किल करना है, छोटा ओ बन गया, ठीक है। अभी आपको पी करना है तो पी के लिए एक खड़ी डंडी खींचनी है और एक बैलून लगाना है ऊपर, जैसे बी में नीचे लगाया था, स्मॉल बी में, कैपिटल बी में दोनों लगाए थे, कैपिटल और पी में सिर्फ एक लगाना है वो भी ऊपर। स्मॉल पी में क्या है, एक बीच में लगाना है छोटा बैलून बीच में, ओके, बीच में, ना ऊपर ना नीचे, ओनली बीच में छोटा, ठीक है। ये पी हो गया।
अभी क्यू बनाना है, क्यू को क्या है, एक ओ की तरह बनाना है, बस ये थोड़ा सा पेट काट देना है इसका, ये क्यू बन गया। और छोटा क्यू जो है वो बिल्कुल जी की तरह बनेगा, इसमें एक सर्किल बनाना है, ये नीचे करना है और एक ये कर देना है। जी में क्या है कि यहाँ होके था जी में और इसमें पीछे होके है। ओके, अभी अपन को आर बनाना है तो आर बनाएंगे। ये आर के लिए अपन ने क्या बनाया, धीरे धीरे बनाया था, एक डंडा लिया, एक बैलून लगाया पी की तरह और एक तिरछी डंडी खींच दी इसमें, तो ये आर बन गया। स्मॉल are के लिए अपन को क्या करना है, स्मॉल are के लिए अपन को ये ऊपर डंडी ले जानी है, इसे घुमाना है, इसे सीधा ले जाना है और यहाँ से ले आना सीधा ज्वाइंट करते हुए ये आर। या फिर एक दूसरा तरीका जो बुक्स में मिलता है सीधा रहता है वो ये है, ये ले गए आर को और ये बना दिया आर, ये आर बन गया। ओके, ये आर हो गया। अभी अपन को बनाना है एस, ये एस बन गया। एस के लिए धीरे धीरे बता देते हैं। एक आपने सी बनाया, ठीक है, अब इसी से ज्वाइंट करते हुए उल्टी साइड में सी बना दिया तो ये बन गया एस। स्मॉल एस जो बुक्स में ऐसे ही मिलता है तो ये स्मॉल एस बन गया। या फिर आप अपन जो है इसे ऐसे करके ले जाओ, तिरछा करके ये करके इसे घुंडी दे के और इसे गोलाई करके लिया, स्मॉल एस बन गया। अभी बनाते हैं टी, एक खड़ी डंडी, इस पर ये आड़ी डंडी, ये टी हो गया। स्मॉल टी के लिए क्या करना है, छोटी वाली डंडी और थोड़ी तिरछी वाली लेनी है, राइट में मोड़ते हुए, और इसे क्या ऊपर से काट देना है, मतलब इसमें जोड़ जोड़ देना है जो डंडी है वो दोनों तरफ से करते हुए, वो स्मॉल टी बन गया। अभी बनाना है अपने को you, okay, तो अपन यू बना देते हैं। यू को क्या है, ऊपर की तरफ मुँह करते हुए, कोई पॉट वगैरह होता है बर्तन टाइप का, उस तरह का ऊपर की तरफ मुँह करते हुए जो रहता है वो यू बन गया। या फिर सी जो ऊपर की तरफ मुँह करके थोड़ी सी डीप में ऑडी जो होती है वो, ओके you. Small you भी ऐसा ही होता है, स्मॉल you जो है ये स्मॉल you हो गया, वो थोड़ा छोटा और इधर से क्या निकाल दो ऐसे करके ये, और यहाँ से थोड़ा सा निकालो, जैसे अपन ए में निकाला था ना सूतली बम के सब वो रस्सी थी वैसे। अभी अपन बना देंगे वी। वी के लिए आपको क्या करना है, एक इधर डंडी लेनी, एक इधर डंडी, फिर से बताते, एक इधर डंडी लेनी है, जैसे ए में होता है सेम ऐसा उल्टा कर देना और इसे बीच में से कटेगा नहीं या जॉइंट नहीं होगा, ठीक है। एक डंडी इधर और एक डंडी इधर। स्मॉल we भी ऐसे ही है, स्मॉल we, या फिर यहाँ से थोड़ा सा वो गुंडी मार सकते हैं इसमें, ठीक है, ये स्मॉल we है। अभी अपन बनाते हैं डब्लू। डब्लू जो है वो उल्टे एम की तरह, ओके, डब्लू जो है वो उल्टे एम की तरह, ये जॉइंट कर दो है ना, ठीक है, ये उल्टा एम हो गया डब्लू। छोटा जो है वो ऐसे, जिस तरीके से एम बनाया था उसका थोड़ा सा ही अलग है, धीरे धीरे करके बता देते हैं, ऐसे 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 और ऐसे, ठीक है, ये डब्लू हो गया। अभी अपन एक्स बनाते हैं। एक्स के लिए क्या करना है, एक डंडी आड़ी लेनी है, एक डंडी आड़ी, दोनों को एक दूसरे को काटते हुए डंडी को ले जाना है, ठीक है, ये एक्स हो गया। स्मॉल एक्स के लिए आपको क्या करना है, एक सी का मुंह इधर, एक सी का मुंह इधर, ठीक है, सी को उल्टा करके एक सी सीधा, एक्स हो गया। बाई के लिए आपको क्या करना है, बाई के लिए एक तिरछी डंडी खेड़नी है छोटी और एक लंबी खींच देनी है दूसरी साइड से खींचते हुए, ये बाई हो गया। अभी अपन एक स्मॉल बाई बना लेते हैं। हाँ, स्मॉल बाई के लिए आपको ये क्या यू की तरह बनाना है, नीचे लेके जाना है और ये जी की तरह, मतलब ये जो जी में जो है पूरा करके और ये लेके गए थे, इसमें ऊपर वाला हिस्सा काट देना है, ठीक है, या फिर यू जो है यू बन गया, यू को नीचे करके और ये, ठीक है, वी, ये हो गया वाई। अभी अपन बना देते हैं जेड। जेड के लिए आपको एक आड़ी डंडी, ये पूरा और ये ऐसा एन को जो घुमा देते हैं ना, एन ये होता है, इसे थोड़ा सा घुमा दिया, इसे थोड़ा सा घुमा दिया तो जेड बन गया। अब स्मॉल जो जेड होता है वो अलग होता है थोड़ा सा, ये क्या है कि दो सी लो, धीरे धीरे बना देते हैं, एक ये सी, एक ये सी और यहाँ से थोड़ा काट दो, ये बन गया जेड। सो थैंक यू बच्चों, वीडियो देखने के लिए थैंक यू। लाइक करें, शेयर करें, okay, and subscribe. Thank you.